क्या तुमने कभी ये सोचा है कि हम म्यूजिक को कैसे सुन पाते हैं अब तुम कोगे कि राम मेरा मोबाइल या फिर मेरा लाप्टॉप ये साउंड को क्रियेट करता है और ऐसे ही मैं इस साउंड को सुन पाता हूँ लेकिन यहाँ पे बहुत कुछ और भी हो रहा है देखो ए आसे ही करते करते सारी मॉलिक्यूल की लेयर्स ये वाइब्रेट करने लगती है अब एयर मॉलिक्यूल के इस वाइब्रेशन को हम साउंड वेव बुलाते हैं और जब ये साउंड वेव ये हमारे कानों तक पहुसती है न तो हम इस म्यूजिक को सुन पाते हैं लेकिन तुम तो आप देखते हैं कि ear के अलग-अलग parts ये कैसे साथ में काम करते हैं ताकि हम music को सुन पाएं तो देखो, ear के majorly तीन पार्ट होते हैं ये बाहरी हिसा इसे हम बुलाते हैं outer ear ये beach वाला हिस्सा इसे हम बुलाते है middle ear और ये अंदर वाला हिस्सा इसे हम बुलाते है inner ear अब देखो ये सबसे पहली पार्ट outer ear की होती है इसे हम बुलाते है पिना ये वो वाला पार्ट है जिसे तुम देख सकते हो जिसे तुम टच कर सकते हो या फिर जिसे पकड़के तुम्हारी मम्मी तुम्हें डाटती है अब देखो पिना का function ये है कि ये सारी sound waves को collect करता है और इन्हें भेज देता है हमारी auditory कनाल के अंदर अब sound waves इस channel की तुरू जाती है और फिर hit करती है हमारे ear drum को देखो ये इसे मैंने green color से दिखा रखा है लेकिन असल में ये green color का होता नहीं है ठीक है अब देखो इसे हम ear drum इसलिए बुलाते हैं न क्योंकि ये एक drum की skin के तरह होता है drum की उपर वाली layer की तरह मतलब कि ear drum ये एक transparent layer है और ये बहुत ही sensitive है vibration की हलकी सी में motion होगी न तो ये ear drum vibrate करने लएगा यानि कि जब air molecules artery canal के अंदर vibrate करते हैं और फिर ear drum को strike करते हैं तो फिर ear drum ये भी vibrate करने लगता है अब देखो ear drum ये outer ear और middle ear को separate करता है तो अब आप बात करते हैं middle ear की parts की तो middle ear में होते हैं इंसान के body के सबसे छोटे तीन bones और इन तीन को हम साथ में बुलाते हैं और इनके खुद के भी बड़े ही fancy नाम हैं पहले वाले को हम बलाते हैं malleus दूसरे को incus तीसरे को stapes और मेरे पास यहाँ पे एक picture है जो कि दिखाती है कि असलियत में ये bones कैसे दिखते हैं तो देखो इनके interesting shape के कारण हम इने कुछ common नाम भी देते हैं जिने के याद करना थोड़ा आसान पड़ जाता है पहले को हम बलाते हैं hammer दूसरे को anvil और तीसरे को stir up देखो अगर तुम घुर सवारी करोगे ना तो stir up वो चीज होगी जिस पर कि तुम pair रखोगे अब देखो जब ear drum vibrate करता है तो इसके साथ-साथ ausicles ये भी vibrate करने लगते हैं तो यानि की ausicles का function ये हो गया कि ये vibration को ear drum से inner ear में transfer करते हैं लेकिन केवल यही इनका mean function नहीं हो गया देखो ये sound waves की pressure को amplify करके increase करके inner ear में transfer करते हैं अब तुम ये सोच रहोगे यार यहाँ पे vibration pressure को increase करने क्या ज़रूत पड़के तो देखो inner ear में होता है एक liquid ना की air तो यानि की यहाँ पे vibrations को हमें एक liquid के अंदर transfer करना है ना की air के अंदर और तुम्हें अंदाजा होगा कि यार एक liquid को vibrate करवाना ये थोड़ा मुश्किल काम होने वाला है compared to air को vibrate करवाने से तुमने ये खुद भी देख रखा होगा कि तुम आसानी से air में अपने हाथ को हिला पाते हो लेकिन अगर वही तुम्हें एक swimming pool के अंदर हो तो पानी के अंदर हाथ को हिलाना ये तोड़ा मुश्किल हो जाता है तो क्योंकि हमें यहाँ पे एक liquid को vibrate करवाना है इसलिए हमें यहाँ पे एक higher pressure की ज़रूत होने वाली है और यही करने में मर्द करती है हमारी ossicles in fact ossicles ये pressure को 20 गुना तक बढ़ा सकती है अब तुम यह सोच रोगे राम ऐसा कैसे हो पाता है तो देखो ऐसा होता है ossicles की structure के कारण तो देखो यहाँ steepies का area यह बहुत ही छोटा है compared to ear drum के area से तो जब force यह transmit होता है from ear drum to steepies तो यह concentrate होता चला जाता है एक छोटी area पे और तुम्हें पता होगा कि जब same force यह एक छोटी area में concentrate हो तो यानिकी pressure यह increase होता चला जाएगा क्योंकि देखो pressure होता है force by area और अगर area छोटा हो जाए तो यानिकी pressure यह बढ़ा हो जाने वाला है तो ऐसे ही ossicles यह sound के pressure को बढ़ा जैती हैं अब आप बात करते है inner ear के बारे में तो देखो inner ear यह होता है एक boni structure और इसे मैंने यहाँ पर दिखा रखा है purple color से इनकी उपर में होते हैं तीन semi circular rings और यह हमें मदद करते हैं body के balance को maintain करने में जब तुम चल रहे हो दौड़ रहे हो या फिर dance कर रहे हो तो तुम्हारे body की balance यह maintained रहती है यह होता है इनकी मदद से तो देखो वैसे यह हमें सुनने में मदद नहीं करती हैं इसलिए इनके बारे में हम detail में बात नहीं करने वाले हैं हमें sound को सुनने में मदद करती हैं यह नीचे वाली portion जो की snail की तरह दिख रही होगी इसे हम बुलाते हैं cochlea अब यह क्या करती हैं तो देखो भले ही ear के बाकी सारे parts यह vibrate कर रहे हो लेकिन जब तक यह vibration यह electrical signal में convert नहीं होगी और हमारे brain तक नहीं जाएगी तब तक हम sound को नहीं समझ पाएंगे और यही चीज़ होती है cochlea के अंदर देखो जब stir up यह हमारे cochlea को hit करता है तो इसके अंदर की fluid यह vibrate करने लगती है और फिर cochlea में होते हैं कुछ special cells जो की इस vibration को convert कर देते हैं electrical signal में और फिर यही electrical signal यह auditory nerves की मदद से जाता है brain को और फिर हम sound को समझ पाते हैं अब एक आखरी चीज़ यह cochlea के cells यह बड़ ही शानदार होते हैं यह जो electrical signals generate करते हैं यह बहुत ही sensitive होते हैं इनकी मदद से हम अलग-अलग loudness की sound को सुन पाते हैं अलग-अलग frequency की sound को सुन पाते हैं इनकी मदद से हम यह बता पाते हैं कि sound कब loud है या फिर sound कब soft है या फिर sound की frequency यह कब high है या फिर sound की frequency यह कब low है अब इसी interesting चीज़ के खारण हम music के notes को enjoy कर पाते हैं अब आप वीडियो को यहीं पर खतम करते हैं हमने देखा कि हमारी outer ear का पिना यह sound waves को collect करता है और इन्हें transfer कर देता है हमारे ear drum के towards जो कि vibrate करना चालू कर देता है और इसके कारण यह three bones of ossicles यह भी vibrate करने लगते हैं और यह sound को amplify करके cochlea में transfer कर देते हैं अब देखो cochlea में होता है कुछ special cells जो कि इस vibration को electrical signal में convert करते हैं जो कि जाता है हमारे brain के पास और फिर हम sound को समाझ पाते हैं अब मैं यहाँ पर ear की कितनी भी बड़ाई करूं तो कम है देखा हमारा ear यह air particles की back and forth movement को sound में convert कर देता है यार यह तो बिलकु अली अमेज़ चीज़ है